नमस्कार, मैं हूं विकास और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारी इस खास पेशकश में। आज जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं उन्हें देखकर आपके दिल जरूर धड़केंगे और आप कहेंगे कि असली दिल वाले शायद यही हैं, लेकिन इमोशन भी बहुत सारे जगने वाले हैं, क्योंकि इमोशन मनमा
मनमा इमोशन जागे।
इमोशन जागे रे।
मनमा इमोशन जागे। बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का न्यूज नेशन में।
Thank you.
नहीं, पहले तो आपका शुक्रिया हम करना चाहते हैं क्योंकि हम लोग सुबह से प्रमोट कर रहे थोड़े से थक गए थे, पर आपकी जो एनर्जी है वो इतनी इन्फेक्शियस है कि हमें भी मिल गई एनर्जी अभी।
चलिए, और एनर्जी तो हम लोगों ने आप लोगों आपकी जब मैं हैदराबाद गया था varun, वहां देखी थी, बहुत जबरदस्त तरीके से आप लोग धूप में भी कर रहे थे और एक्शन जो सीक्वेंस थे वाकई बहुत कमाल के थे। कैसा रहा ये पूरा एक्सपीरियंस अगर मैं जानूं तो?
बहुत ही बेहतरीन। इनफैक्ट आज रोहित सर ने एक डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ की बिहाइंड the scenes action की, जो मतलब हर जगह चले गए है एंड वो दिखलाता है कि एक्शन करना कितना मुश्किल है। लोग क्या क्या करते हैं, स्टंटमैन अपना ज़िंदगी दाव पे लगा देते हैं हमारे लिए to make us look good.
बिल्कुल। कृति, कैसा रहा ये पूरा एक्सपीरियंस?
बहुत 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 अच्छा रहा। अभी धीरे धीरे मुझे लग रहा है ये खत्म हो रहा है, ओ गॉड, बट बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। I think by the end of it, specially Hyderabad schedule में, uh, सब एक पूरी फैमिली की तरह बन गए थे। साथ में खा रहे थे, साथ में um, uh, सोने जाते थे, लेट रात तक गेम्स खेलते थे, um, बात बातें करते थे, काम करते थे सेट पे, प्रैंक्स खेलते थे। So I think it's really a memorable experience for me and I I have learn so much from it. और uh, ये बहुत स्पेशल फिल्म है।
varun, कृति, आप दोनों से जानना चाहूंगा, जब भी मैंने शाहरुख सर का interview किया है, उन्होंने कहा है कि मतलब जो भी नया नया सदस्य उनके फैमिली में आता था, जैसे दिलवाले में कृति हैं, varun भी आए हैं, उन लोगों के साथ प्रैंक बहुत खेले जाते थे। क्या वहां पर हैदराबाद में या गोवा में हुआ था ऐसा?
वो रोहित सर की भी खासियत है। ज़्यादा इतना मेरे साथ इतना ज़्यादा नहीं हुआ था लकीली।
शाहरुख सर ने एक्चुअली इतना नहीं किया है ना,
शाहरुख सर नहीं, हम लोग ने varun शर्मा के साथ दो खा, सबसे ज़्यादा उसकी हुई, फिर दूसरा दूसरी ये, फिर तीसरा तीसरा मैं।
सबसे ज्यादा खिंचाई। मेरे पे प्रैंक नहीं हुआ है, खिंचाई हुई है मेरी।
तेरे पे काफ़ी कुछ हुआ है, खिंचाई हुई है मतलब मतलब बस रोहित सर ऐसे मस्ती करते थे इसके साथ।
क्या क्या किस तरीके की चाहिए थी?
हम लोग कभी कभी कृति को बोल देते, मैं जाके बोल देता रोहित सर बहुत गुस्सा है तेरे से, और रोहित सर को मैं बोल देता कि मैंने बोला है ऐसे, और रोहित सर भी एक्टिंग करते थे, हाँ मैं नहीं बात कर रहा हूँ ये वो। तो ऐसी छोटी मोटी चीज़ें, मतलब किसी को बुरा नहीं लगे।
जी, आ, एक चीज़ ये भी जानना चाहूँगा, जब मैं आ रहा था अभी interview के लिए तो जो लोग मुझे मिले थे वो कह रहे थे कि हम लोगों ने जब varun और कृति की केमिस्ट्री देखी थी स्क्रीन पर, वाकई हम लोग एक बार शाहरुख और काजोल को उनकी जगह पर रखकर देख सकते हैं, ये मतलब उनका कहना था। तो
इतना बड़ा प्रेशर मत डालो सर प्लीज।
नहीं, ये बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। I think कृति और मेरी जो केमिस्ट्री है वो हम हमारी है एंड नहीं है, but Shahrukh Khan and Kajol Devgan, I think उनकी जो है बहुत आइकॉनिक है और उन्होंने They iconic, you know, honestly legendary है, बट हमारी नहीं है। देखते हैं अभी लोगों को कितनी पसंद आती है, उनके मन में क्या इमोशन जगते हैं हमें देख।
अच्छा varun, सवाल इस पर यह था कि जब आप लोगों को, अ, पता लगा कि हाँ आप लोगों की जोड़ी है, लेकिन और जो जोड़ी आपके ऊपर है वो शाहरुख और काजोल की है, कितना प्रेशर तब लगा, दिमाग में क्या चल रहा था, वो फीलिंग जानना चाहूंगा।
मैंने तो इनफैक्ट इन्हें बोला भी था कि, अ, मतलब ये दोनों है, मतलब शाहरुख खान एंड काजोल देवगन है, मतलब वी हैव टू, हमारी love स्टोरी को एक्चुअली लोगों को फील करना चाहिए, दे शुड फील it.
सोचो बोला था।
तो हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि हम दोनों we don't know each other from before as actors और पर्सनली। पर धीरे धीरे अच्छी बात यह है कि जैसे फिल्म में मैं उनको धीरे धीरे मिलता और प्यार होता है, वैसे ही ज़िंदगी में हम लोग धीरे धीरे मिले और फिर दोस्ती हुई।
कृति, आप क्या कहेंगे?
हाँ, ये एक्चुअली, अ, मुझे इसने याद दिलाया अभी कि स्टार्टिंग में बहुत थोड़ा वो था, अ, हाइपर था फिल्म स्टार्ट होने से पहले कि, अ, हमें केमिस्ट्री पे काम करना पड़ेगा, हाँ हमें it has to look good, it has to look good.
हाइपर।
तो पहले I was like हाँ हाँ we will definitely, you know, ये दो तीन बार, दो तीन बार करना पड़ेगा, नहीं करना पड़ेगा। मुझे कहा क्या हो गया इसको, चिल कर।
फिर उल्टा हो गया,
<laughs>
अच्छा,
फिर यही चीज़ उल्टी हो गई। मैं थोड़ा काम डाउन होने लगा क्योंकि मैं इन्हें जानने लगा एंड दोस्ती हो गई, तो मैं बहुत कंफर्टेबल हो गया, हो गया। पर फिर जब हम लोग ने प्रेमिका गाना किया तो कृति बोलती थी नहीं हमारा एक मोमेंट होना चाहिए, हम लोग को ऐसा करना चाहिए, we should look like we love, और यही है स्क्रिप्ट में, ये एक मोमेंट है जब हम लोग ऐसे लगना चाहिए। तो I think मैं इसीलिए चिल्ड आउट हो गया क्योंकि ये थोड़ी हाइपर हो गई, तो हम दोनों एक दूसरे को बैलेंस करने लगते हैं।
एंड एक्चुअली हम दोनों काफ़ी सीन्स में ये सोचते थे कि अभी क्या करें।
कैसे करें,
एंड बहुत फनी है क्योंकि जो फर्स्ट स्केड्यूल था हमारा उसमें हमने साथ में मेनली तीन सीन किए थे। पहला जब ये पहली बार मिलता है मुझसे, दूसरा ये प्रपोज करता है, तीसरा गर्लफ्रेंड बन गई हूँ।
अच्छा,
तो बीच के सीन किए ही नहीं है। और
We have not done that in, because I was, we had to shoot that in Hyderabad.
हमें वो हैदराबाद में शूट करना था, तो हमें लग रहा था ये अभी प्रपोज कर लिया है, अच्छा प्रपोज कर रहा है आज तो मतलब मैं हाँ बोलने वाली हूँ, तो मतलब I should be feeling more love towards him.
तो मेन,
अच्छा अब गर्लफ्रेंड बन गई हूँ, अभी कुछ तो डिफरेंट होना चाहिए कि गर्लफ्रेंड बन गई है, ऐसा दिखना चाहिए।
तो हमारा जो स्क्रीन प्ले के हिसाब से we have to keep moving fast, क्योंकि रोहित शेट्टी की फिल्में बहुत फास्ट पेस्ड होती है, तो हमें भी उसी हिसाब से काम करना पड़ा
हाँ, तो फाइनली आई, I think वो हम दोनों एक दूसरे के साथ इतने कंफर्टेबल बन गए थे एंड, uh, it was easy.
कि वो हो गया।
बिल्कुल। और जैसे ही एक्शन का नाम आता है, रोहित शेट्टी का नाम सबसे ऊपर आ जाता है। और हम लोगों ने जो आज आप लोगों ने प्रोमो रिलीज किया था, मतलब, अ, behind the camera, Rohit, Rohit Shetty, अ, उसमें एक्शन, एक्शन प्रोमो बिल्कुल मैंने देखा है वो, तो उसमें बहुत, अ, अब, अ, जो आर्टिस्ट ऐसे भी हैं, जूनियर आर्टिस्ट हैं और जो स्टंट मैन हैं, उनको वो सामने तो आते नहीं पर्दे पर, लेकिन बहुत मेहनत कर लेते हैं, तो उनके लिए क्या करेंगे?
देखिए आपने।
और जब आप खुद करते थे varun, आपने भी एक जब स्टार्टिंग का मैंने देखा था कि आपने गाड़ी को एकदम गोल घुमाया था, टर्न वाला, वो कैसा था सीक्वेंस, उस समय क्या चल रहा था, डर लग रहा था कुछ?
और डर एक्चुअली डर निकल गया था इसलिए क्योंकि उन स्टंटमैन की वजह से उन्होंने इतनी बार किया था, मेरे साथ बैठ के गाड़ी में क-, किया था, मुझे करवाया था।
कभी कभी गाड़ी ऑफ बैलेंस चली जाती थी तो बीस लोगों को वो गाड़ी खींचनी पड़ती थी वापस बैलेंस पे। तो इतनी बार करने के बाद वो थोड़ा मैं थोड़ा बैलेंस्ड हो गया था। मुझे खाली वो स्टीयरिंग व्हील और क्लच दबा के घुमाना था। और मेरे साथ गाड़ी में varun शर्मा बैठे थे तो वो भी नर्वस होते थे, मैं भी नर्वस होता था पहले, क्योंकि गाड़ी उलट सकती थी। But I think those people, हम लोग कुछ जानलेवा नहीं कर रहे थे, बट वो लोग जान को दाव पे लगा कर स्टंट कर रहे थे, तो वो बहुत बड़ी बात होती है।
बिल्कुल। कृति, एक्शन से कितना आप मुखातिब हैं और कितना, कितना इत्तेफाक रखती हैं उससे?
मैं अल्टीमेटली मैं बहुत बड़ी फ़ैन नहीं हूँ एक्शन मूवीज़ की इन जनरल, लेकिन ऑफ कोर्स uh, सबसे ज़्यादा एक्शन मैंने uh, अपनी पहली uh, तेलुगु फिल्म में भी देखा था, उसमें बहुत एक्शन था। एंड उसके बाद ये uh, अब इस फिल्म में uh, मैंने देखा है। Um, इस फिल्म में एक्शन सीन्स का हिस्सा होने का इतना मौका नहीं मिला मुझे, बट uh, uh, हाँ, मैं जानती हूँ कि एक्शन करना कितना डिफ़िकल्ट होता है और कितना, कितनी मेहनत जाती है उसके पीछे। जो मैंने तेलुगु फिल्म की थी उसमें बहुत एक्शन था और मैं उस एक्शन, हर एक्शन सीन का हिस्सा थी। मैं भाग रही थी, भले ही कुछ कर नहीं रही थी, बट uh, उसमें भी you do get to know कि कितने रीटेक्स हो रहे हैं, कितने लोग हैं इन्वॉल्व। तो
डर लग रहा था कृति?
डर uh, थोड़ा बहुत लगता है कभी-कभी कुछ सीन्स में, जैसे एक uh, वहाँ पे सीक्वेंस था जिसमें हम गाड़ी में बैठे हैं और एक ट्रक आके गाड़ी को धक्का दे रहा है तो गाड़ी घसीटती हुई जा रही है, तो वैसे कुछ कुछ सीन्स में कभी-कभी लगता है कि ये उलट तो नहीं जाएगी, ये कुछ हो तो नहीं जाएगा, but I think what these guys do is hats off to them, seriously.
Varun, आपसे एक सवाल ज़रूर करूँगा कि आपका करियर जो है वो वाकई बहुत अच्छी तरीके से कह, कह सकते हैं कि रोहित शेट्टी की कार की तरह बहुत फास्ट तरीके से चल रहा है और माशाल्लाह बहुत पसंद कर रहे हैं लोग आपको। जब आपको ये स्क्रिप्ट मिली तो दिमाग में ये था कि हाँ, रोमांस का एक तरफ बादशाह है, एक तरफ आपको भी चॉकलेटी बॉय की इमेज आपको मिली थी, तो आप कहीं ना कहीं रोल जो है आपको solo hero as a establish हुए हैं आप, तो वहां पर कोई दिमाग में ये नहीं चल रहा था कि शाहरुख हैं, कुछ रोल स्पेस कम होगा या कुछ ऐसा?
पहले तो अगर आप हीरो हो या हीरो का किरदार निभा रहे हो तो आप डर नहीं सकते, क्योंकि मेरे हिसाब से हीरो वो है जो असल ज़िंदगी में भी हीरो है।
जी।
हम लोग तो साधारण इंसान हैं, हम लोग जब हीरो का किरदार निभाते हैं तो we have to be very sure कि ये डर नहीं लगना चाहिए भाई, क्योंकि मेरा पार्ट अच्छा है तो मुझे क्यों डर लगना चाहिए किसी और के रोल से। उनका रोल भी, शाहरुख सर का रोल सुपर्ब है इस फिल्म में, बट इसका ये मतलब नहीं कि मेरा रोल अच्छा नहीं है। मेरा रोल बहुत ज़्यादा अच्छा है, मुझे बहुत स्कोप मिला है कॉमेडी करने का, एक्शन करने का, ड्रामा करने का, रोमांस करने का, तो इसलिए मैंने दिलवाले की, क्योंकि मुझे लगता है दिलवाले में बहुत सारे लोगों का दिल लगा हुआ है, मेरा भी दिल लगा है, कृति का भी दिल लगा है, तो we are equally part of it.
Kriti, आपको भी क्योंकि काजोल सामने थी, हीरोपंती में बहुत अच्छा आपने रोल किया, सराहा गया आपका, तो आपको नहीं लगा कि हाँ सोलो करना चाहिए था यार, थोड़ा सा स्पेस कम होगा कहीं ना कहीं?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं लगा। I think uh, एक ऑनसॉम्बल फिल्म जिसमें इतनी अच्छी स्टार कास्ट हो, अ, बहुत कम लोगों को मौका मिलता है उस फिल्म का हिस्सा होने का, और मेरे लिए मेरी दूसरी फिल्म थी। मुझे इस फिल्म में इतना कुछ सीखने को मिला है, इतने सारे इतने अमेजिंग एक्टर्स को परफॉर्म करते हुए देखने को मिला है। I don't think मुझे ये मौका वापस से मिल सकता है लाइफ में। तो I think this was an opportunity जो मैं किसी भी हाल में जाने नहीं दे सकती थी।
वैसे अ, मेरा अलार्म बज चुका है टाइम का, varun खत्म हो रहा है टाइम, लेकिन फिर भी चलते चलते मैं एक चीज आपसे जरूर जानना चाहूंगा। एक तो वो स्टेप जो है जो अ, लोगों की जुबान पे, मतलब लोगों पर चढ़ चुका है, चाहे वो बच्चा हो, बूढ़ा हो, वो जवान, हर कोई वो कर रहा है स्टेप। और ये पीछे जो पोस्टर में सारी तस्वीरें हम लोग देख रहे हैं, ये किस, अ, किस तरह की तस्वीरें हैं और इनको किस तरीके से डिफाइन करेगा एक दिल वाला?
ये एक, एक, अ, जो, अ, कार मॉडिफाइज करते हैं हम लोग, मैं खड़ा हो जाता हूँ कि स्टेप भी दिखा सकता हूँ आपको। हम लोग गाड़ियाँ मॉडिफाई करते हैं फिल्म में, मैं और शाहरुख सर, हम लोग का एक गराज है जिसका नाम है आरवी राजवीर गराज, तो इसलिए हम लोग इतने ग्रंजी गेटअप में, और एक माफिया का एक लूमिंग बैकग्राउंड है, तो इसलिए mafia meets, uh, garage culture type का एक एनवायरनमेंट है। और जैसे कि हम लोग सब रफ एंड टफ है इसमें, और कभी भी कोई भी हमारे साथ भिड़ेगा तो हम लोग मुंह तोड़ जवाब देंगे।
और हम सब बहुत कूल है, इसलिए ये पोस्टर्स बहुत कूल लग रहे हैं।
बहुत कूल सच में लग रहे हैं, और खासतौर पे वो जो आंख पे रखने वाला जो था वो भी बहुत कूल लग रहा था।
Thank you, thank you.
Half face
तो आप जाने के पहले एक स्टेप दिखा देता हूँ आपको, जिसको, जिसका नाम है जैक्सन रैग, जो ऐसे किया जाता है। सो दिसंबर 18 अगर आप देखना चाहते हैं स्टेप और बहुत सारे दूसरे चीज़ ये दिलवाले में, please come and watch Dilwale December 18।
कृति, आप
18 दिसंबर को दिलवाले देखने थिएटर में ज़रूर जाना।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए, thank you so much and all the best आप दोनों को। और जिस तरीके से प्रोमो पसंद आ रहा है लोगों को, हम, अ, दुआ करेंगे कि जो फिल्म है जैसे ही लोग पहुंचे दिल तेज से धड़कना शुरू हो जाए और लोग कहें दिल वाले।
Thank you.
उम्मीद है हमारी ये खास पेशकश आप सभी को बहुत पसंद आई होगी।